सबसे बेसिक से अगर हम शुरुआत करें तो bank deposit या FDs जैसे आपने बताया, fixed income products होते हैं, अब इन में पैसा रखने से experts हमेशा मना करते थे, I think, क्योंकि inflation को ये बीट नहीं कर पाते थे, जो इनका व्याजदर मिलता था, क्योंकि ये instruments taxable भी होते हैं, तो ऐसे में अब जो current situation ह जहाँ पर ज्यादातर banks 7% से उपर तक के अब ब्याजदर दे रहे हैं fixed deposits में, क्या advice करेंगे कि इस वक्त FDs में पैसा रखना सही रहेगा? पहले तो जब experts बोलते हैं कि fixed income में पैसे रख मत रखो क्योंकि वो inflation को बीट नहीं करता है, वो ठीक है, बास सही है, पर वो एक ऐसे निवेशक के लिए है, जिसमें risk लेने की शमता है, वो volatility को झेल सकता है, अगर मैं एक गाउं में रहने वाला आदमी हूँ और मेरे पास 5 या 10 लाक रुपे हैं और मिझे stock market का कोई ग्या नहीं, बिलकुल, तो मैं फिर उस पैसे को जोखिम में नहीं डाल सकता, मैं अपनी रातों के नीद नहीं उडा सकता हूँ, ना मैं पैसे को उसको किसी land में डाल सकता हूँ, जहां पर वो फस जाए, तो मुझे वो 5 लाक, 10 ल है, 7 परसेंट है, 8 परसेंट है, और उसको फिर inflation से तुनला नहीं की जासा, इन्फलेशन वाला जो argument है, वो उन लों के लिए है, जो कि sophisticated investors हैं, जिनको मालूम है कि stock market क्या होता है, या gold क्या होता है, या बाकी asset classes क्या होती है, उन लों के लिए वो तर्क ठीक है, पर एक आम इ अब ये ऐसे में corporate FDs या company FDs क्या होती है, और जैसे आप ये आपने पताया, post office deposits, क्या ये बेहतर होते हैं, इन में निवेश अद्वाइस करेंगे आप, ये corporate FD अच्छी चीज है, ये alternate mechanisms हैं, investment के लिए, आज बैंक क्या कर रहा है, बैंक निवेश कों से, जो उसके depositor है, और वो पैसे को, you know corporate FDs में corporate's को lend करता है, अभी अगर आप खुदी डाल दें corporate को पैसा देदें, तो शायद आपको 8% का, ज्यादा भ्याज मिलेगा, जो bank को मिल रहा था, वो आपको मिल जाएगा, और क्योंकि corporate में आप invest कर रहे हैं, तो थोड़ा सा risk भी ले रहे हैं, तो इसलिए जो भी corporate FD अच्छी चीज है, पर उसमें थोड़ी समझदारी की जरूरत है, क्योंकि आपको ये देखना है कि corporate की standing क्या है, उसकी credit rating क्या है, उसकी liquidity क्या है, तो वो बिना किसी एक advisor, एक सलहाकार के उसमें invest करना समझदारी नहीं है. झाल